इन झोपड़पट्टियों का हाल देखो भाई, बीच में नाली है खुली हुई और यहाँ पर देखिए जीने किस तरह से निकले हुए हैं और यहीं साइड साइड में लोगों का रूम है जहाँ पर लोग अपने फैमिली के साथ रहते हैं। ये खुली हुई नाली देख रहे हो और ये देखो रूम, यहीं सामने ही लोग रहते हैं इस नाली के। और यहाँ देखो ऊंची सी इमारत और इमारत के नीचे ये गंदा सा गटर देखो, और यहाँ पर ये झोपड़पट्टियों का हाल, ये देखो इन झोपड़पट्टियों में लोग रहते हैं, किस तरह से यहाँ पर कपड़े सुखाए जा रहे हैं।
Hello friends, welcome back to my YouTube channel Prince official blog. दोस्तों अभी हम आ चुके हैं मुंबई के कुर्ला इलाके में और आज की इस वीडियो में हम आप सभी लोगों को कुर्ला की खतरनाक झोपड़ियों का नज़ारा दिखाएंगे कि कुर्ला की झोपड़ियों में किस तरह से लोग अपने परिवार के साथ ज़िंदगी जीते हैं। दोस्तों जहाँ पे वो लोगों का झोपड़ियाँ हैं ना, बीच में पतले पतले नाले हैं और उस नाले को ढका भी नहीं गया है इस समय, और वहीं पर लोग अपने परिवार के साथ कैसे रहते हैं इतनी गंदगी में, बहुत ही खतरनाक नज़ारा दिखाने वाला हूं। आप लोग हमारे बगल में बड़ी बड़ी बिल्डिंगें देख रहे होंगे, लेकिन इन्हीं बिल्डिंगों के बीच में भाई साहब झोपड़पट्टियाँ भी होती हैं जिसमें मुंबई के आम पब्लिक भाई मिडिल क्लास के लोग अपने परिवार के साथ रहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको कुर्ला की खतरनाक झोपड़पट्टियों का पूरा नज़ारा दिखाने वाले हैं, तो आप लोग इस वीडियो में पूरा लास्ट तक गाइस बने रहिएगा। चलिए गाइस वीडियो करते हैं स्टार्ट।
तो गाइस अभी हम लोग मेन रोड पर ही हैं और साइड में देख सकते हैं किस तरह से लोग छोटा सा केला का ठेला लगाकर यहाँ पर बेचते हैं। ये देखो ये केला यहाँ पर ये बेचा जाता है। और आगे भी देख सकते हैं भाई दिया वगैरह रखे हुए हैं क्योंकि दिवाली आ रही है। तो इस तरह से आम जन लोग मुंबई में कमाते हैं, खाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको मुलुंड का और कुर्ला की झोपड़पट्टियों का नज़ारा दिखाऊंगा। ये सबसे पहले देखो भाई, गटर के किनारे किस तरह से झोपड़पट्टी है। ये ऊंची सी बिल्डिंग, इसके नीचे ये गटर गंदा सा, ये देखो कितना कचरा है भाई इसमें। और यहीं पर इन लोगों की झोपड़पट्टी जहाँ पर लोग रहते हैं भाई, जस्ट यहाँ पर ना ऊंची बिल्डिंगों के नीचे झोपड़पट्टियाँ हैं। देखिए किस तरह से वहाँ पर कपड़े वगैरह पसारे जा रहे हैं बाहर सुखाने के लिए। तो ये है झोपड़पट्टियों वालों का रहने का लाइफ स्टाइल भाई, किस तरह से वो लोग अपने परिवार के साथ इन झोपड़पट्टियों में रहते हैं वो मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ। अभी हम अंदर भी चलेंगे, कुर्ला के साइड भी और मुलुंड के साइड, दोनों जगह का नज़ारा इस वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए इधर मेन मार्केट लगता है। अभी गाइज हम मेन झोपड़पट्टियों के अंदर आ चुके हैं और इधर देखिए बाहर लोगों के कपड़े पसारे गए हैं भाई। और इधर देखो बीच में ये नाली है और साइड साइड में लोगों का रूम है। ये देखो ये नाली का हाल देखो भाई, इस नाली को पूरा ओपन रखा गया है, साफ सफाई की जा रही है। तो सोचिए किस तरह से यहाँ पर नाली बीच से गई रहती है और साइड साइड में लोगों के रूम होते हैं। ये देखो और किस तरह से लोगों के ऊपर जाने के लिए यहाँ पर जीने निकले हुए हैं बाहर के साइड में। ये देखो इतनी पतली पतली गलियाँ होती हैं, लोग इसी में आना जाना लगाए रखते हैं भाई। ये देख रहे हो कितना ज़्यादा कचरा यहाँ पर नाली से निकाल के साइड में रखा गया है। फिलहाल ये कचरा साफ होगा, लेकिन देखो यहाँ पर भी रूम है और इधर सीढ़ी है ऊपर जाने के लिए, लेकिन कितनी गंदगी है इस नाली में ये आप लोग देख सकते हो। ये नाली ढकी रहती है लेकिन सफाई करने के लिए खुली गई है। तो देखिए आखिर बीच से ये नाली निकली रहती है लोगों के रूम के जस्ट सामने से। ये देखो कितना कचरा भाई। और इधर देख रहे हो लोग ऊपर भी अपना यहाँ पर रूम बनवा के रखे हुए हैं झोपड़पट्टी वाले लोग। और इधर देखो झोपड़पट्टियों के रूम का ये हाल है भाई। उधर ड्रम रखा हुआ है, उसमें पानी भर के लोग रखते हैं, क्योंकि पानी का टाइम जो होता है आने का ना, वो हमेशा नहीं आता है, कभी कभी आता है। तो ये देखो ये हाल है मुंबई की झोपड़पट्टियों का। लोग झोपड़पट्टियों में भाई ऐसे ही अपने परिवार के साथ ज़िंदगी बिताते हैं। भाई मुंबई की झोपड़पट्टियों वाले की ज़िंदगी ना काफ़ी स्ट्रगल होती है। देखो ये लॉक लगा हुआ है, रूम है जस्ट सामने। और इधर देखो ये है भाई साहब मुंबई की झोपड़पट्टियों का हाल। ये बीच से इसी तरह से नाली निकली रहती है लोगों के रूम के जस्ट सामने से। ये देख रहे हो, ये झोपड़पट्टियों का हाल है भाई। अभी मैं आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखो इधर मैं सामने थोड़ा सा आ गया और बीच से एकदम नाली निकली हुई है। ये रास्ता है, पूरा गली है, लेकिन देखो गली में किस तरह से छोटी छोटी पाइप डाल के लोगों का जैसे पानी बाहर निकालने के लिए यहाँ पर नाले बनाए गए हैं। उधर आंटी जी खड़ी हैं और वो चिल्ला रही हैं कि काफ़ी ज़्यादा बास आ रहा है। भाई बास तो आएगा ही, कितनी गंदी नाली है, देख रहे हो। ये हालात है मुंबई की झोपड़पट्टियों का भाई। ये देखो भाई बड़े बड़े बिल्डिंगों में रहने वाले लोग कहाँ जाने इनके हालातों को भाई। अब आइए यहाँ से आगे निकलते हैं। तो ये देखिए पतली पतली गलियाँ भाई। अब हम बाहर मेन रोड के साइड निकलने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि ये सारे रूम की हालत ख़राब है भाई, ये बहुत सारे रूम ना अंदर एकदम भाई टाइल्स वगैरह लगे रहते हैं, एकदम साफ सफाई, बाथरूम वगैरह सब कुछ अंदर है। ऐसा नहीं है सभी रूम ख़राब हैं। मैं बस यहाँ के छोटे एरिया की बात कर रहा हूँ कि किस तरह से इतनी कम कम जगह में झोपड़पट्टियाँ बनाई गई हैं जहाँ पर लोग अपने परिवार के साथ रहते हैं। ये देखो मैं बाहर रोड पे निकल रहा हूँ और यहाँ देखो झोपड़पट्टियाँ किस तरह से साइड साइड में है और रूम काफ़ी अच्छे अच्छे होते हैं, पूरा टाइल्स लगे होते हैं, लोगों की लाइफ स्टाइल भी अच्छी होती है, लेकिन कितनी कम जगह होती है। ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में दिखाया हूँ। अगर मुंबई की झोपड़पट्टियों की बात की जाए ना तो मुंबई में हर जगह भाई झोपड़पट्टी है, हर एरिया में, अंधेरी, जुहू या कुर्ला, बांद्रा, हर जगह। तो ये है मुंबई की झोपड़पट्टियों का हाल। तो उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। जल्द ही मिलते हैं गाइस नई वीडियो में नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।